Class three subject science lesson two parts of a plant. हमारे आसपास कई तरह के पौधे हैं। कुछ पौधे बड़े और कुछ छोटे होते हैं। जिस प्रकार हमारी आँखें, नाक, कान, हाथ और पैर होते हैं, उसी प्रकार एक पौधे के भी कई भाग होते हैं। इसे जीवित रहने और बढ़ने के लिए हवा, भोजन और पानी की आवश्यकता होती है। योजना के प्रत्येक भाग का अलग अलग काम होता है। ये सभी भाग पौधे की मदद के लिए मिलकर काम करते हैं। बढ़े और ठीक से काम करें। एक पौधे के दो मुख्य भाग होते हैं। प्ररोह, पौधे का वह भाग जो जमीन के ऊपर उगता है, प्ररोह पर। जड़, पौधे का वह भाग जो जमीन के नीचे उगता है, जड़ कहलाता है। जड़ दो प्रकार की होती है, प्रधान जड़ और रेशेदार जड़। मूसला जड़, यह एक लंबी और मोटी मुख्य जड़ होती है। इसके किनारों से कई छोटी छोटी जड़ें निकलती हैं। मटर, बालसम, गाजर और मूली जैसे पौधों की जड़ें मूसली होती हैं। रेशेदार जड़, इसकी जड़ अनेक धागे जैसी होती है। जड़ें जो तने से उत्पन्न होती हैं। घास, चावल, गेहूँ, मक्का और प्याज जैसे पौधों की जड़ें रेशेदार होती हैं। जड़ के कार्य, ये पौधों को मिट्टी से मजबूती से जोड़े रखता है। दता जड़ मिट्टी से पानी और खनिजों को अवशोषित करती है। मूली, गाजर, शलजम और चुकंदर जैसे कुछ पौधे अपनी जड़ों में भोजन संग्रहित करते हैं। तना तना प्ररोह का मुख्य भाग है। यह जमीन के ऊपर उगता है। इसमें शाखाएँ, पत्तियाँ, कलियाँ, फूल और फल लगते हैं। पेड़ों के तने मोटे और कठोर होते हैं। इन्हें ट्रंक कहा जाता है। नीम, आम और शीशम जैसे पेड़ों में तने होते हैं। केले का तना मुलायम और हरा होता है। क्लाइंबर्स और क्रीपर्स के तने बहुत मुलायम और कमजोर होते हैं। तने के कार्य, ये पौधे को सीधा रखता है। सी, ये भोजन को पत्तियों से अन्य भागों तक ले जाने में मदद करता है। ये गन्ना, अदरक और आलू जैसे कुछ पौधों में भोजन का भंडारण करता है। यह पानी और खनिजों को जड़ से पौधे के अन्य भागों तक भी पहुंचाता है। ज्ञान बक्सा, कुछ तने ऐसे होते हैं जो भूमिगत रहते हैं। कभी कभी ये तने सूज जाते हैं क्योंकि इनमें अतिरिक्त भोजन होता है। पत्तियाँ पत्तियाँ तने पर उगती हैं। अलग पौधों में विभिन्न प्रकार की पत्तियाँ होती हैं। अधिकांश जीवित पौधों की पत्तियाँ हरी होती हैं। पत्ती के हरे रंग के पदार्थ को समर क्लोरोफिल के नाम से जाना जाता है। क्लोरोफिल भोजन बनाने में पत्तियों की सहायता करता है। पत्ती के चपटे और चौड़े हिस्से को लीफ ब्लेड या लेमिना कहा जाता है। मध्य में शिराएँ मुख्य शिरा से निकलती हैं। शिराएँ पानी और पोषक तत्वों को पत्ती तक ले जाती हैं। पत्तियों में छोटे छोटे छिद्र होते हैं जिन्हें स्टोमेटा कहते हैं। पौधे स्टोमेटा के माध्यम से सांस लेते और छोड़ते हैं। पत्ती की मुख्य शिरा है। कई पार्श्व पार्श्व शिराएँ। पत्तियों के कार्य, छेद, हरी पत्तियाँ पौधे के लिए भोजन बनाती हैं। इन्हें पौधों की खाद्य फैक्ट्रियाँ कहा जाता है। कारखाना, पत्तियाँ पौधे को सांस लेने में मदद करती हैं। प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के दौरान पत्तियाँ ऑक्सीजन छोड़ती हैं। ज्ञान बक्सा, क्रोटन पौधों की पत्तियाँ लाल, पीले या भूरे रंग की होती हैं।
ऐसी पत्तियों को विभिन्न प्रकार की पत्तियाँ कहा जाता है। पत्तियाँ जलवाष्प के रूप में अतिरिक्त पानी खो देती हैं। फूल फूल तनों पर उगते हैं। फूल किसी पौधे का सबसे खूबसूरत हिस्सा होता है। वे चमकीले रंग के और सुंदर हैं। उनके अलग अलग आकार और आकृतियाँ हैं। कुछ फूल अकेले उगते हैं और कुछ गुच्छों में।
कई फूलों में मीठी गंध या सुगंध होती है। इनसे इत्र निकाला जाता है। क्या आप इन फूलों के नाम बता सकते हैं? फूलों के कार्य। कुछ फूल फलों में बदल जाते हैं। फलों में बीज होते हैं। फूल प्रजनन में मदद करते हैं। फल। फूल से फल उगते हैं। अधिकांश फलों के अंदर बीज होते हैं। फल बीज की रक्षा करता है। कुछ फलों में केवल एक ही बीज होता है जबकि कुछ फलों में कई बीज होते हैं। उनके अलग अलग स्वाद हैं। ज्ञान बक्सा। केले में बिल्कुल भी बीज नहीं होते। बीज। अधिकांश नए पौधे बीजों से उगते हैं। फल के अंदर बीज छिपे होते हैं। प्रत्येक बीज के अंदर एक शिशु पौधा होता है। जब हम मिट्टी में बीज बोते हैं तो नए पौधे निकल आते हैं, जो बड़े होकर बड़े पौधे का रूप ले लेते हैं। इसे अंकुरण कहते हैं।